तो कैसा आप सभी सो गैस तो आज के वड़े में आप सभी जानोगे बेबलेट की सभी सीरीज की टॉप 6 डेथ बेबलेट बैटल्स के बारे में दूसरे शब्दों में इस वीडियो में आपको बताऊंगा बेबलेट की सभी सीरीज की टॉप 6 ऐसी भी बैटल्स के बारे में जिन में लड़ते हुए बीब लिडर्स और मोस्ट डेट हो चुके थे तो गाई जी वीडियों का आप सब्सक्राइब करो और बैल आकों को विए अपर सेट का दो हर एक नौटिफिकेशन के लिए सब्सक्राइब करता हूँ तो यार अब बिनाव को टेफिकेशन के चलो अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब करते हैं जिंगा वर्सस कियो या बेबलेड मेटल मास्टर्स के वर्ल चैंपिंशिप में जब जिंगा और कियोयो के बीच घमासान बेबैटल होती है तो इस बेबैटल में दोनों अपनी लिमिट्स को हद से जादा पुश कर देते हैं जिसकी वज़ए से ये दोनों काफी जादा बूरी तरीके से इंज़र्ड हो जाते हैं और यहां तक कि इन में इतनी भी शमता नहीं रह पाती कि अपने बेबलेड को लांच कर सके हैं और इसी वज़ए से ये बेबैटल में लिस्ट में 6th प्लेस पर जैगे बनाती है इसकी वज़ए से उसमें अपना बेबलेड उढ़ाने तक की छमता नहीं रह पाती और उसे मैच को कुईट करना पड़ता है और इसलिए ये बेबैटल में लिस्ट में 5th प्लेस पर आती है उसका अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस जो था वो एकदमी खत्म हो चुका था बट स्टिल वो वापस आया और उसने ब्रुकलिंग के अगेंस्ट एक री मैच लड़ा जिसमें उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी और ब्रुकलिंग को हरा दिया लेकिन उस मैच में भी काय काफी ज़दा इंजर्ड हुआ था और वो बेटल उसके लिए एक डेध बेटल से तो कम बिलकुल नहीं थी और इसी वज़़े से काय और ब्रुकलिंग के बीच हुई बेटल मेरे लिस्ट में फूर्थ प्लेस डिज़व करती है थर्ड प्लेस टाला वर्सेस गार्डलेंड Justice 5 लीक से पहले टाला और गार्डलेंड की बीच एक बैटल होती है जो की टाय पर खत्म होती है लेकिन इस बेटल में टाला इतना ज़्यादा इंजियर्ड हो जाता है कि वो कोमा में चला जाता है और इसी वज़े से उसे हॉस्पिटल में काफी दिनों के लिए एड्मिट रहना पड़ता है और इसी वज़े से ये बैबैटल में लिस्ट में थर्ड प्लेस पर जगह बनाती है सिगंड प्लेस रे वर्सेस ब्राइन बैबलेट की सीजन वन के एपिसोड नमर 49 में रे और ब्राइन के बीच हुई बैबैटल बैबलेट की इस्टरी की वन अफ दी मोस्ट एपिक बैबैटल में से एक थी और अगर मैं अपना परसनलिल उपिनियन दो तो ये सीजन वन में मेरी मोस्ट फेवरेट बैबलेटल है विकॉज ब्राइन एक बहुती बे रहम बेबलेडर था और वो ड्रिगर को चीनने के साथ साथ रे को भी मार डालना चाता था जिससे फ्यूचर में कोई भी इंसान बाय वोल्ट कोर्परिशन के अगेंस्ट जाने की हिम्मत ना कर सके ब्राइन की विंड अटैक्स ने रे के शरे पर अंगिनाद घाव दिये अंत में रे ने उसे हरा तो दिया लेकिन वो उसे ऑस्पिटल में एडमिट होना पड़ा और इसी वज़े से ये वेबैटल हमारे लिस्ट में सेगन प्लेस पर चेगे बनाती है फर्स प्लेस रायोगा वर्सेस रागो वल रायोगा और रागो के बीच हुई बेबैटल के बारे में आप सभी बेबलेट फैंस पहले से ही जानते हो और इस बेबैटल में रागो ने नेमिसिस के अटैक्स के दम पर कई बार रायोगा को हराने के कोशिश की थी लेकिन रायोगा ने रागो और उसके नेमिसिस के अगेंस्ट अपने घुटने नहीं टेके रायोगा जानता था कि वो उससे नहीं हरा सकता बट स्टिल खुद को बेस्ट साबित करने के लिए वो उस बेबैटल में लड़ता रहा इन दी एंड अनफॉर्चिलेंटरी रायोगा हार गया बट स्टिल उसने केंटा को अपनी पावर दे दी और उसके बाद वो वहाँ से गायब हो गया जिसकी वज़ा से कई सारे बेबलेट फैंस को ऐसा लगता है कि रायोगा की डेथ हो चुकी है इन फैक्ट जब हम बच्चे थे तब हमने भी बच्पन में पहली बार जब मेटल सीरिस देखी थी तो हम सभी के दिमाग में यही आयोगा लेकिन ऐसा नहीं है रायोगा दरसल केंटा के बेबलेट सेजी टेरियों के अंदर चला गया था और जब बेबलेट शोगन स्टील वापस आया तो हमें बेबलेट शोगन स्टील में रायोगा की जिन्दा होने के कुछ रिफरेंसेज मिले थे तो आज के वीडियो में यही है हमारी बेस्ट बेब बैटल तो गाईस यह था मेरा आज के वीडियो और टॉप सिक्स डेथ बेब बैटल सिन बेबलेट रॉल सीरिस के बारे में करने को मिलेंगे जिन्हें मैं खुदी आइडिर करता हूँ तो गाईस मैं मिलता हम से नेक्स्ट वीडियो में तब दक लिए कीप वाचिंग किप सबोर्टिंग स्टेट यूट एंड जैहें